हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे। मैं गीता वर्मा एक बार फिर से आपका Geetakinnu lifestyle में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं बहुत ही बढ़िया bridal ubtan लेकर आई हूँ। पहले ज़माने में क्या होता था, इस तरह के ubtan इस्तेमाल किए जाते थे शादी से पहले, जिसकी शादी होने वाली थी होती थी, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, इस तरह के ubtan घर पे बनाकर लगाए जाते थे ताकि उसका जो निखार है ना वो शादी वाले दिन तक बहुत अच्छा आ जाए। चाहे वो लड़का या लड़की थोड़ा सांवला भी क्यों ना हो, उसका भी रंग इससे निखर जाता था। आजकल क्या है, पार्लर में बुकिंग्स ले लेते हैं, इतने महंगे महंगी बॉडी पॉलिशिंग कराते हैं और फिर भी वो रिजल्ट नहीं आता, इतने पैसे भी खर्च हो जाते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारी ऐसी लड़कियां हैं, लड़के हैं जो इतने पैसे नहीं खर्च कर सकते हैं, तो वो क्या कर सकते हैं, सेम वही ubtan जो पहले ज़माने में लगाया जाता था ग्लो के लिए, पूरी बॉडी वाइटनिंग के लिए, बॉडी ग्लो के लिए, आज मैं वही ubtan आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरी शादी जो है वो सत्रह साल पहले हुई थी और ऐसे कोई पार्लर वगैरह में हम लोग नहीं जाते थे उस टाइम पे, इतना ट्रेंड नहीं था पार्लर्स का, तो कोई बॉडी पॉलिशिंग वगैरह नहीं होती थी। तो मेरी मम्मी क्या करती थी, इस तरह का ubtan बनाती थी और उससे मेरी जो पूरे पैक लगा के उससे रगड़ रगड़ के उसे उतारती थी, उससे फिर बहुत ज़्यादा ग्लो आता था। तो ना तो आपके ज़्यादा पैसे खर्च होंगे, और अभी से अगर आपकी एक महीने, दो महीने, तीन महीने बाद शादी होने वाली है, अभी से ये ubtan लगाना शुरू कर देंगे तो आपको कोई बॉडी पॉलिशिंग की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मेरे गारंटीड ये ubtan है, इससे बहुत ही अच्छा ग्लो आने वाला है। बहुत लोग सोचते हैं कि ग्लो का मतलब होता है कि वो काले हैं तो एकदम से गोरे हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। ग्लो का मतलब होता है, मैं कभी भी काले या गोरे को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती हूँ। काले आ, दुनिया में दो ही कलर होते हैं, गोरा एक काला, तो दोनों ही भगवान ने बहुत ही खूबसूरत बनाए हैं। और कभी भी जो सांवले लोग हैं ना, उनको ये नहीं सोचना चाहिए कि हम सांवले हैं तो हम अच्छे नहीं लग रहे, तब भी आप सुंदर लग सकते हैं। कैसे? जब आपकी स्किन ग्लो करती है। सांवले का मतलब ये नहीं है कि एकदम से आप गोरे हो जाएंगे, सांवला रंग भी जब चमकता है, स्किन ग्लो करती है, हेल्दी लगती है, तो वो भी इंसान बहुत ही सुंदर लगता है, उसके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है। तो ये जो ubtan pack है, अगर आज से ही आप लगाना शुरू करते हैं अपनी शादी तक, मेरी गारंटी है आपके अंदर इतना अच्छा निखार आएगा ना कि लोग वाकई आपसे पूछेंगे कि आपने क्या ऐसा लगाया है जिससे आप इतना चमक रहे हो। ज़्यादा बातें ना करते हुए आइए देख लेते हैं इस ubtan को बनाते कैसे हैं, कैसे यूज़ करते हैं और इसका रिजल्ट कैसा आता है, क्योंकि अपने ऊपर मैं इसे यूज़ करके दिखाने वाली हूँ। जो भी चीज़ मैं बनाती हूँ पहले अपने ऊपर यूज़ करती हूँ, फिर आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। तो देख लेते हैं इसका रिजल्ट कैसा है, कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है, कब कब यूज़ करना है, सारा कुछ आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक बाउल ले लिया है जिसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून बेसन। अगर आपको पूरी बॉडी पे लगाना है तो बेसन की क्वांटिटी ज़्यादा ले सकते हैं। यहाँ पे मैं गुलाब का पाउडर ले रही हूँ, ये रेडीमेड है, मार्केट में इजीली मिल जाता है। नहीं है तो गुलाब की पत्तियों को सुखा के मिक्सी में पीस लीजिए, पाउडर तैयार हो जाएगा, वो ऐड कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा गुलाबी निखार आता है। साथ ही मैं यहाँ पे चंदन पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। चंदन पाउडर भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो मैं ऑनलाइन लिंक दे दूँगी, कोशिश करूँगी अगर मिल जाता है तो इस तरह का चंदन पाउडर आप यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो घर में जो चंदन होता है उसे भी घिस के इसमें मिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही मैं यहाँ पे गेहूं का आटा डाल रही हूँ। गेहूं का आटा बहुत ही अच्छा काम करता है रंग निखारने में, काफ़ी अच्छा स्क्रब का भी काम करता है। हल्दी को कैसे भूल सकते हैं, हल्दी दुल्हन और दूल्हे को लगती है रंग निखारने के लिए। तो ये मैंने कस्तूरी हल्दी ऐड की है हाफ़ टी स्पून के करीब, ताकि ये बहुत ज़्यादा पीला ना हो जाए। शादी हो रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब तो लगा सकते हैं। और श, आ, मैंने इसमें शहद डाल दिया है एक चम्मच और कच्चा दूध, कच्चा दूध बहुत ही अच्छा रंग निखारने में काम करता है। साथ ही मैं यहाँ पे बादाम का तेल डाल रही हूँ, इससे जो हमारी स्किन है वो बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी। पैक लगाने के बाद एकदम मॉइस्चराइज रहेगी और जो शहद है वो भी मॉइस्चराइजेशन का बहुत ही अच्छा काम करता है। अब मैं इसमें गुलाब जल ऐड कर रही हूँ और गुलाब जल भी बहुत ही अच्छा रंग निखारने का काम करता है और बहुत ही अच्छी फ्रेशनेस देगा, आपकी स्किन बिल्कुल फ्रेश लगेगी, बहुत ही अच्छा ग्लो भी आएगा। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं इस तरह से और ये बहुत ही अच्छा ubtan हमारा घर का तैयार हो जाएगा। तो देखा कितना आसान था, घर की चीज़ों से ये ubtan तैयार हो गया। बहुत ईजी है इसे बनाना और इसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा औसम आता है। तो इसे मैं आपको यूज़ करके भी दिखाऊंगी अपने ऊपर। फ़िलहाल ये मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड करूँगी। और एक चीज़ मैं इसमें और ऐड करने वाली हूँ, यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ मसूर दाल, जो कि मैंने पीस के पाउडर तैयार कर लिया था। जो लाल वाली मसूर की दाल आती है ये उसका पाउडर है। ये बहुत ही अच्छा स्क्रब का काम करता है, जितनी भी डेड स्किन होगी वो निकाल देगा, मैल निकाल देगा, सन टैन निकाल देगा, अगर टैनिंग हो गई है वो भी निकाल देगा। तो ये बहुत ही अच्छा स्क्रब का काम करता है। तो इसमें मैं थोड़ा सा दूध ऐड करूँगी और इसे थोड़ा सा मैं पतला कर लूँगी। तो यहाँ पे ये देखिए बहुत ही अच्छा पैक हमारा तैयार हो गया। इस तरह का थोड़ा सा गाढ़ा पैक हमें चाहिए। अब यहाँ पे मैंने फेस पे कुछ भी नहीं लगा रखा है और फेस मेरा पूरा क्लीन है। जब आप नहाने जाएं उससे पहले ये काम कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसे बैठना पड़ेगा लगा के पूरी बॉडी पे। तो फ़िलहाल आज मैं आपको एक हाथ पे और अपने फेस और नेक पे लगा के दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं लेफ़्ट हैंड पे लगाऊंगी और अपने फेस और नेक पे आपको यूज़ करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा मेरे नाक के पास लग गया था। इस तरह से मैं हाथ से ही लगा लूँगी इसे। अगर आप अपने घर में किसी की हेल्प लेना चाहते हैं तो हेल्प ले सकते हैं, अगर पूरी बॉडी पे लगाना चाहते हैं तो किसी की हेल्प भी ले सकते हैं। और इसे नहाने से पहले लगाएंगे और इसको लगाने के बाद जब आप नहाने जाएं तो साबुन का इस्तेमाल नहीं करना है, खाली पानी से आपको नहाना है।
तो इस तरह से ये गाढ़ा गाढ़ा ही लगाया जाता है और बिल्कुल पतला नहीं करना, पैक की तरह नहीं करना है, ये ubtan है, इसे थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा लगाया जाता है। जैसे आप मैंने गाढ़ा पेस्ट बनाया था उस तरह का ही हमें गाढ़ा पेस्ट चाहिए। तो इस तरह से पूरा जहाँ जहाँ आपको लगाना है वहाँ पे पूरी बॉडी पे इसे लगा लीजिए। फ़िलहाल मैंने फेस पे लगा लिया, अब मैं हाथ पे लगाने वाली हूँ। तो मैं फ़िलहाल अभी अपने एक हाथ पे लगा रही हूँ और आप मेरा हाथ भी देख सकते हैं, बिल्कुल भी कालापन आपको कहीं नज़र नहीं आएगा, क्योंकि इस तरह के ubtan pack वगैरह मैं यूज़ करती रहती हूँ। और आप मेरी कोहनी वगैरह भी देख सकते हैं, बिल्कुल कालापन नहीं है। तो इस तरह के पैक ना बहुत ही अच्छे होते हैं। एक तो कोई केमिकल नहीं होता, बहुत सस्ते पड़ते हैं, घर की चीज़ों से तैयार हो जाते हैं और उनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। और जिन लोगों की स्किन सेंसिटिव है उनके लिए बोलूँगी कि एक बार पैच टेस्ट कर लें, थोड़ा सा लगा के देख लें कि ऐसा ना हो कोई चीज़ इसमें से आपको सूट ना करे, तो इसलिए इसका पैच टेस्ट ज़रूर करें अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है। तो इसे मैं सूखने देती हूँ और जब ये सूख जाएगा तो इसको उतारना कैसे है, इस तरीके से हल्के हाथ से रगड़ते हुए उतारना है। अगर आपको लगे कि नहीं उतर रहा है या आपको थोड़ा पेन हो रहा है इसे उतारते हुए, बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से रगड़ना है, ज़ोर से नहीं रगड़ना है। यहाँ पे वीडियो की स्पीड तेज़ है तो आपको लगेगा कि मैं शायद तेज़ी से उतार रही हूँ, ऐसा नहीं है। बिल्कुल हल्के हाथों से आपको इसे उतारना है। और आप हाथ में थोड़ा सा तेल भी लगा सकते हैं, तेल लगा के उतारेंगे तो ये आसानी से उतर जाएगा। तो ubtan को कभी भी डायरेक्ट धोते नहीं है, इस तरह से उतारा जाता है जिससे कि सारी टैनिंग निकल जाती है। और जो आपके हेयर्स होते हैं फेस पे वो भी धीरे धीरे निकल जाते हैं। तो कई बार आपको दाने दाने से हल्के फील होंगे, वो इस वजह से हो जाते हैं कई बार क्योंकि जहाँ पे बाल टूटते हैं तो वहाँ पे हल्का सा दाना हो जाता है, तो वो थोड़े टाइम बाद ठीक हो जाता है। इसका मतलब वहाँ से आपके फेशियल हेयर हटे हैं। अगर आपके हल्के फुल्के दाने हो गए हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो थोड़ी देर बाद बैठ जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। तो आप इसके बाद इसमें अपने फेस पे एलोवेरा जेल या फिर कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम यूज़ कर सकते हैं। इसलिए मैं कह रही हूँ बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से रगड़िएगा और ज़ोर से आपको नहीं रगड़ना है। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा पैक उतार के अपने फेस पे दिखा दिया है और आप मेरा फेस देख सकते हैं कितना ग्लो आ गया है। ये देखिए मैंने अभी फेस को धोया भी नहीं है और आप मेरे फेस पे ग्लो देख सकते हैं किस तरह का आया है। इसका रिज़ल्ट एक बार में ही बहुत अच्छा आता है। जब डेली यूज़ करेंगे तो गारंटी है मेरी कि आपको वाकई बहुत अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो ये जो पैक है वो मैं अपनी शादी से पहले लगाती थी और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता था। ये देखिए आप खुद देख सकते हैं अभी मैंने फेस को धोया नहीं। अब मैं आपको हाथ पे भी उतार के दिखाती हूँ। तो हाथ वाला जो पैक है ना वो अभी सूखा नहीं है। जब ये सूखा नहीं होता ना तो जल्दी उतरता नहीं है। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा गीला है तो उतारने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। तो आप इस अगर ऐसा हो उतरे ना तो आप थोड़ा सा हाथ में तेल लगा सकते हैं। तेल लगाएंगे तो ये बहुत ही आसानी से छूट जाएगा। पर आपको इसको रगड़ के ही उतारना है, तभी आपका जो कलर है वो साफ़ नज़र आएगा, क्योंकि सारा मैल अपने साथ निकाल देता है, सारी टैनिंग निकल जाती है इस पैक के साथ।
तो बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से करना है, हाथ पे थोड़ा ज़ोर से कर सकते हैं पर फेस पे तो बिल्कुल हल्के हाथों से करना है, ज़ोर नहीं देना है। तो यहाँ पे मैं अब इसे धोकर आती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पे मैंने फेस और अपने हाथ को धो लिया है और अब आप रिज़ल्ट देख सकते हैं मेरे फेस पे। ये मैंने एक बार यूज़ किया है और इसका रिज़ल्ट आप देखिए कितना अच्छा रिज़ल्ट आया है, काफ़ी ग्लो आ गया मेरे चेहरे पे। तो इसको अगर पूरी बॉडी पे आप लगाते हैं तो आपकी पूरी बॉडी ऐसा लगेगा कि बॉडी पॉलिशिंग करवाई है, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है। तो इसे ट्राई करिएगा और मुझे लिख के बताइएगा कैसा रिज़ल्ट आया। ये देखिए आप खुद देख सकते हैं कितना फ़र्क आ गया है, पहले से काफ़ी ग्लो आ गया है। और वैसे तो मेरे हाथ में आपको ज़्यादा फ़र्क नज़र नहीं आ रहा होगा क्योंकि ऑलरेडी मैं इन पैक को लगाती रहती हूँ, तो इसलिए बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं, हल्का फुल्का ज़रूर लग रहा होगा आपको, बहुत ज़्यादा तो नहीं लगेगा क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी साफ़ है मैं और इस तरह के पैक्स लगाती रहती हूँ और आपके साथ बहुत सारी वीडियोस भी मैंने शेयर की हैं। तो यहाँ पे आप देखिए मेरा फेस इतना स्मूथ हो गया, एकदम ग्लोई हो गया है, बहुत अच्छा ग्लो आ गया है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।
तो कैसा लगा आज का ये वीडियो, था ना इंटरेस्टिंग? तो इस तरह के और भी skin care, hair care, makeup, haul videos, DIY बहुत कुछ मैं इस चैनल पे लेकर आती हूँ। अगर आप सीखना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, क्योंकि आपका एक एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेकर आने के लिए। लाइक नहीं करेंगे तो मुझे भी काम करने में मज़ा नहीं आता, मन नहीं करता कोई भी वीडियो बनाने का, इसलिए प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिएगा। और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि कमेंट नहीं करेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा आपकी प्रॉब्लम क्या है, किस टॉपिक पे हमें वीडियो बनाना चाहिए। और साथ ही दूसरों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों का भी फ़ायदा हो जाए जिन लोगों की शादी होने वाली है और अभी से वो ये ubtan pack लगाना शुरू कर दे। तो फिर मिलती हूँ इस तरह की नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye.